Hello viewers, welcome to my channel. अपनी डेब्यू टेस्ट की इनिंग्स में as a opener yashasvi jaiswal ने लगाया शतकीय बारी। इससे पहले सिर्फ इंडिया की तरफ से दो ही ओपनर ने अपनी डेब्यू इनिंग्स में सेंचुरी लगाया था, वो था शिखर धवन और पृथ्वी शॉ। तो yashasvi jaiswal ने दिखा दिया है जो रणजी ट्रॉफी का जो उनका फॉर्म था, यानी डोमेस्टिक cricket का जो फॉर्म था या आईपीएल का जो उनका फॉर्म था, वो फेक नहीं था। तो 21 साल की इस यंग क्रिकेटर ने अपना जीवन की पहली डेब्यू टेस्ट की जो सेंचुरी वो डेडिकेट किया है अपनी पिता माता को। उन्होंने बताया जो जस्ट उन्होंने शुरुआत किया है और वो सक्सेस पाना चाहता है। तो अपनी पहली टेस्ट सेंचुरी लगाकर यशस्वी ने खुशी से उछल पड़े। उन्होंने मैच की जो सेकेंड डे में उन्होंने 143 रन बनाकर नॉट आउट रहे हैं और गुरुवार की खेल की ख़त्म होने तक यशस्वी ने बोला जो ये जो इनिंग्स है ये मेरे लिए एक बहुत ही एक इमोशनल इनिंग्स है। इंडिया टीम में चांस पाना बहुत ही कठिन है और इस हम इस सिलेक्टर को धन्यवाद देना चाहते हैं और, और ऑफ कोर्स कैप्टन rohitsharma को भी और साथ-साथ उन्हें अपने सपोर्टर्स को भी धन्यवाद दिया है। और अपना इनिंग्स को लेकर यशस्वी ने बताया ये तो सब शुरुआत है, इन फ्यूचर में भी अपना जो परफॉर्मेंस अच्छा करना चाहता हूँ। तो डब्ल्यूटीसी फाइनल में यशस्वी ने इंग्लैंड में गया था, लेकिन वह उनको खेलने का मौका नहीं मिला था। तो अगर उस हिसाब से देखें तो westindies tour उसके लिए पहली इंडिया टीम में खेलने का मौका है और पहली टेस्ट में खेलने के मौका पाते ही उन्होंने अपना कमाल, अपना टैलेंट दिखा दिया। यशस्वी ने बोला जी मैं टेस्ट cricket में, में अच्छा परफॉर्म करना चाहता हूँ और टेस्ट का जो चैलेंज है वो मुझे अच्छा लगता है, स्पेशली जब बॉल स्विंग करता है तो उस टाइम मैं आप बहुत ही एंजॉय करता हूँ और टेस्ट में सक्सेसफुल पाने के लिए बहुत ही कठिन अपना संकल्प करना पड़ता है और cricket की जो हर एक सेगमेंट पे काम करना पड़ता है और मैं वही करना चाहता था। मैं सिर्फ मैदान में उतरना चाहता था और मेरा विश्वास था जो अगर मैं मुझे मौका मिले तो इस मौके का मैं ज़रूर फ़ायदा उठा सकूँगा। उन्होंने बोला जो जब मैंने सेंचुरी किया था तो उस टाइम मेरे लिए बहुत ही एक इमोशनल फीलिंग था, इमोशनल टाइम था, मोमेंट था, बहुत गर्व हुआ था। और मेरा जो सेंचुरी है, इस सेंचुरी में अपने पिता माता को डेडिकेट करना चाहता हूँ। तो आईपीएल में यशस्वी ने 600 से ज़्यादा रन बनाया था, तब भी उन्होंने वो सबकी नज़र में आया था। तो तब भी उन्होंने बताया था जो टेस्ट cricket खेलना चाहते हैं, उन्होंने बोला ये जो रेड बॉल cricket है वो बहुत ही एक बड़ा चैलेंज है हर एक क्रिकेटर के लिए, क्योंकि आईपीएल में आप आसानी से जो शॉट खेल सकते हैं, रणजी ट्रॉफी में वो नहीं होता है। और क्योंकि कुछ ओवर के बाद जो वाइट बॉल है वो स्विंग करना बंद कर देता है, लेकिन रेड बॉल वो बहुत देर तक स्विंग करता है और रेड बॉल पुराना अगर हो जाए तब भी वो रिवर्स स्विंग करता है। यानी वाइट बॉल में रन बनाना आसान है और रेड बॉल में रन बनाना मुश्किल है, बहुत ही चैलेंज है, यही उन्हें उन्होंने बोलना चाहा। तो देखते हैं क्या तीसरी दिन क्या यशस्वी ने डबल सेंचुरी लगा सकता है, ये तो नज़र रहेगा भाई। तो जुड़े रहे चैनल के साथ और वीडियो को अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलिए। और चैनल में नया है तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन को प्रेस करना, क्योंकि ऐसे ही cricket related videos, analysis, updates, news मैं लाता रहूँगा सिर्फ आपके लिए सबसे आगे। तो दोस्तों जुड़े रहे चैनल के साथ, फिर मुलाकात होंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए stay happy, stay healthy, thank you.